हेलो गाइज गुड मॉर्निंग वेलकम टू अनादर व्लॉग तो दोस्तो मेरे चनल में आप सभी का स्वागत है तो कैसे आप सभी उम्मीद करता हूं आप सभी बढ़िया होंगे दोस्तो आज मैं जा रहा हूं शिमला तो अभी मैं आऊ चुका हूं पूरी तरह रेड़ी और बस घर से निकलने ही वाला हूं और अभी आप देखी सकते हैं मेरे पीछे कितना अंधिरा है और थोड़ी थोड़ी बारिश भी हो रही है तो ऐसे मैं हमारा साथ देंगी हमारी च खाते दो तो अभी निकलते हैं घर से और अभी हम जा रहे हैं ब्रटोइब स्टेशन क्योंकि वहीं सी हमें शिमला चाने के लिए अवह तो अभी निकलते हैं घर से विराव menor Αप को मिलते हैं ब्रगरुडवास्टोशन पर यह देख सकते हैं आप सुभा का वियू सुभा की अभी छे बज रहे हैं एंड हलकी हलकी बारिश भी हो रही है यह हमारा बडोग रेड़े स्टेशन जो घर से दस मिनट की दूरी पर है यह मागे टिकट काउंटर पर टिकट लेने गाइज समने टिकट ले लिए और आप देख सकते हैं टनल में से भी गाड़ी आ रही है एंड यह काल का टूशनला रेलवे की सबसे लोंगेस टनल है इसमें ट्रेन को भी काफी सेमय लग जाता है इस तरल को क्रॉस करते हुए तो अभी हम स्टेशन पर खड़े हैं और इस नोतोंते हैं अधरी सतनल को क्रॉस करती है तो यह लोग इन फीप सॉरी नजारा होथा है यह देखने ता तो अभी हम इस ट्रेन में जाएंगे शिमला दोस्तों यह जो अभी आप देख रहे हों जाती वी उस ट्रेन में हमें शिमला जाना था लेकिन हमारे पास जो टिक संटी वह जर्नल अभी इंपार्टमेंट की थी तो इसमें एक भी डबा जर्णल नहीं था सारे emitism डबे थे तो हमें कोई भी सीट नहीं मिली इसमेem जाने के लिए तो हम अब सात बजे वाली ट्रेन का बेट कर रहे है और यह आपके सामने जो है सात वाली ट्रेन आ रही है तो इसमें बैट कर हम जाएंगे अब शिम्ला पिशली ट्रेन में तो हमें एक भी सीट नहीं मिली बैटने के लिए लेकिन उमीद करते हैं इसमें कोई ना कोई जनरल का डबा हो जिसमें हम बैट के शिम्ला जा पाएं तो अब ही देखते हैं कोई डबा हमें मिलता है तो इसमें बैट जाएंगे गैस तो हम ही मिल गया है चैनल कंपार्टमेंट का एक डबा जिसमें हम बैट कर आप जा रहे हैं शिम्ला को तो अब आगे आगे देखिए इस ट्रेन का थोड़ा सामने जो लिया है शिम्ला तक लेकिन हम थोड़ा से निराश भी हुए क्योंकि इस ट्रेन में हमें बैटने के लिए कोई भी सीट नहीं मिली इस टब्बे में और ना ही इसमें खड़े होने लाइक अच्छे से जगा थ जर्नल का सिरफ एक ही डबा था इसमें तो हम उसमी चड़े हैं तो यह जो वीडियो के क्लिप्स बनाए हैं यह भी बहुत मुश्कुल से बनाए हैं किसी और के हाथ में पौन देकर अब कोई बात नहीं हमने इस जर्नी को बहुत ज्यादा इंजोई जरूर किया च्छिम्ला जाते वे अग्याइज वीडियो कैसी लग रही है आपको यह जरूर बताइए कुमेंट करके हैं आप णे हैंस जर्नी को कि नहीं घर बैठ्थ है हम जा रहे हैं है आद पता नहीं मिलती तो नहीं कर दिखने के लिए अ पत कि लिए प्तालत आगे जागे देखते हैं और यह हमारे सामने हैं जो यह ट्रेंट इसमें हम बैटकर आए तो अभी हम पहुच्छ तो अभी हम जाएंगे उपर रिज पर उससे पहले स्टेशन के आसपास का यह व्यू लेकिन यहां आके हमें फिर निराश होना पड़ा क्योंकि यहां तो मौसम बट फिर भी हमने इस व स्टेंड शिम्ला के और उसके बाद हम पहुंचते हैं बिल्कुल रिज के पास जो शिम्ला का चर्च है उसके आसपास के एरिये में और यहां पर आके भी हमें बिल्कुल से नो देखने कर नहीं मिलती बट हम आप चलते हैं यहां से आगे मौल रोड घूमने अगर आप लोग भी यहां आने का प्लाइन कर रहे हो तो आप आ सकते हैं लेकिन आपको यहां पर भरफ देखने को बिल्कुल नहीं मिलेगी अभी हाँ अगर आप आगे कुफरी नारकंडा जाते हैं तो वहां पर सनो फॉल हो भी रही है अमारे वैसे प्लैन तो है बाकी देखते हैं भी हम वहां पहुंचते हैं कि नहीं पहुंचते हैं तो अभी हम बिल्कुल रिज मैदान के पास गुमते गुमते जा रहे हैं वैसे आम तोर पर ये रिज मैदान इतना खाली कभी नहीं देखने को मिलता जितना आज है कोई भी यहां दूर दूर तक दिखा इन देरे बहुत कम लोग यहां पर है देखने को मिल रही है तो यह चटो पर थोड़ी बहुत चनौफ और जो दो दिन पहले यहां पड़ी थी वो है देखने के लिए बाकि यहां कुछ भी नहीं है तो अभी मन तो ऐसा कर पहुंचकर कि अब यहां से वापिश जाया जाए घर को अराम से रेष्ट किया जाए अब इन लग रहा है रोगी चलते हैं उसके बाद थोड़ी सी फोटो वगरे लेते हैं और उसके बाद वापिश निकलते हैं घर को क्योंकि यहां पर अभी हमें कुछ मिलने वाला है नह बारिश हमने देखी हुई है शिम्ला में पहले भी तो चलिए अब यहां से थोड़ी बहुत फोटो वगरे क्लिक करा के हम जाएंगे यहां से वापिस तो अभी हम जा रहे हैं वापिस उपर से आ चुके हैं नीचे को इरिद मेदान से यह शिम्ला की गलियों से होते वे हम फिर बस्टैंड की थरफ नीचे को निकलेंगे तो अभी आगे हो मैं घर वापिस क्योंकि शिम्मला गया था मैं वहां कुछ मिला नहीं वहां बारिशी-बारिशी सोचा कूफरी जाते हैं तो कूफरी का प्लैन बना नहीं तो अभी हम आगे हैं वापिस घर में अब देखेंगे अगली वीडियो में अगर कल वहां कर लिजिये और लाइक और कमेंट वी कर दीजिये